बच्चों, त्रिकोणमितीय सर्वसमिकाएँ क्या होती है ये आपको पता है, लेकिन इस अध्याय में हम पढ़ेंगे कि प्रतिबंधित सर्वसमिकाएँ या प्रतिबंधित त्रिकोणमितीय सर्वसमिकाएँ क्या होती है। जैसे कि a plus B plus C equal to pi, ये कोण ए, कोण बी और कोण सी का योग यदि पाई रेडियन है तो उस प्रतिबंध का उपयोग करके कैसे एक फलन को दूसरे फलन के रूप में लिखा जा सकता है, ये हम देखेंगे। फिर इसके बाद हम देखेंगे त्रिकोणमितीय फलनों का ग्राफ। तो आपने पिछले कक्षा में ये पढ़ा हुआ है कि एक्स अक्ष पर स्वतंत्र चर को और वाई अक्ष पर परतंत्र चर को रखते हैं। तो यहाँ पर जो कोण का मान होगा उसे हम एक्स अक्ष पर और उसके अलावा जो फंक्शन या फलन बनेगा उसे हम वाई अक्ष पर निरूपित करेंगे। इसके बाद जिस तरीके से हम बिंदुओं को प्लॉट करने के बाद लास्ट में एक स्मूथ कर्व या फिर एक चिकने वक्र से मिला देते हैं तो हमें ग्राफ मिलता है। वो किस तरीके से बनता है ये भी हम देखेंगे और इसके साथ में अंत में हम देखेंगे कि त्रिकोणमितीय समीकरणों को कैसे हल करते हैं। समीकरण के दो हल मिलेंगे हमें, एक जिसे मुख्य हल या मुख्य मान कहा जाता है। जब चर राशि का मान 0 से 360 डिग्री के बीच में मिलता है, उसमें हमें दो मान मिलते हैं, उसे मुख्य मान या मुख्य हल के नाम से जाना जाता है। और इसके अलावा एक और व्यापक हल के बारे में हम बात करेंगे जो कि दिए गए समीकरण को n के मान को बदलने पर हमें अलग-अलग मान मिलेगा जो उस दिए गए समीकरण को संतुष्ट करेगा। चलिए आगे देखते हैं।
त्रिकोणमितीय सर्वसमिकाएँ, TRIGONOMETRICAL IDENTITIES। यदि कोई समीकरण उसमें आने वाली अज्ञात राशि अथवा राशियों के लिए प्रत्येक मान से संतुष्ट होता है तो वह सर्वसमिका कहलाता है। जैसे कि हमने बीजगणित में समीकरण देखे थे, a प्लस बी का वर्ग बराबर a ऋण b का वर्ग धन चार ए बी, जो कि a तथा b के सभी वास्तविक मानों के लिए सत्य है। इसे हम बीजीय सर्वसमिका या एल्जेब्राइक आइडेंटिटी की संज्ञा देते हैं। इसी प्रकार त्रिकोणमिति में हमने कुछ समीकरण देखे थे, जैसे कि sine square theta plus cos square theta equal to one, जो कि a के प्रत्येक मान के लिए सदैव सत्य होता है। अतः यह एक त्रिकोणमितीय सर्वसमिका हुई। यदि कोई सर्वसमिका कुछ प्रतिबंधों के साथ सत्य हो तो उसे प्रतिबंधित सर्वसमिका कहते हैं। उदाहरण के लिए यदि a plus b plus c equal to pi हो तो tan a plus tan b plus tan c equal to tan a into tan b into tan c ये होता है। यह एक प्रतिबंधित सर्वसमिका है। इसी प्रकार हम आगे सर्वसमिकाओं का अध्ययन करेंगे। त्रिभुज के कोणों ए बी सी से संबंधित कुछ त्रिकोणमितीय सर्वसमिका है। इसमें पहला सर्वसमिका है sine of A plus B plus C equal to sine A cos B cos C plus cos A sine B cos C plus cos A cos B sine C minus sine A sine B sine C.
दूसरी सर्वसमिका है cos of a plus b plus c equal to cos a cos b cos c minus sin a sin b cos c minus sin a cos b sin c minus cos a sin b sin c। तीसरी सर्वसमिका है tan of a plus b plus c equal to tan a plus tan b plus tan c minus tan a tan b tan c upon 1 minus tan a tan b minus tan a tan c minus tan b tan c। चौथी सर्वसमिका है cot of a plus b plus c equal to cot a cot b cot c minus cot a minus cot b minus cot c upon cot a cot b plus cot b cot c plus cot c cot a minus one. कुछ महत्वपूर्ण संबंध। प्रतिबंधित सर्वसमिकाओं से संबंधित प्रश्नों में आ, कुछ प्रतिबंध होते हैं, जैसे कि a plus b plus c equal to pi या फिर a plus b plus c equal to pi by two. इस तरीके से कुछ प्रतिबंध हो सकते हैं। आ, इनके दिए होने पर हम कुछ महत्वपूर्ण उपयोगी संबंध स्थापित कर लेते हैं, जिसकी सहायता से हम आगे प्रश्नों को आसान तरीके से हल कर सकते हैं। तो चलिए पहला प्रतिबंध देखते हैं। यदि कोण a plus b plus c बराबर पाई हो तो sine of a plus b equal to sine of pi minus c equal to sine c हमें मिलेगा। तो a plus b equal to pi minus c लिख सकते हैं। अब यदि दोनों पक्षों में हम साइन अप्लाई कर दें तो हमें मिलेगा sine of a plus b equal to sine of pi minus c. और चूंकि हम जानते हैं कि साइन 180 माइनस थीटा या pi minus theta sine theta होता है, तो इस तरीके से हमें मिलेगा sine of a plus b equal to sine c. इसी तरीके से sine of c plus a equal to sine of pi minus b equal to sine b. हम ये जानते हैं कि cos 180 minus theta minus cos theta होता है, चूंकि दूसरे चतुर्थांश पर cos और sec ये निगेटिव होते हैं। तो इसी तरीके से a plus b equal to हमें मिलेगा पाई माइनस सी, तो दोनों पक्षों में यदि हम cos apply करें तो मिलेगा cos of a plus b equal to minus cos c, cos of b plus c equal to minus cos a, cos of c plus a equal to minus cos b, और tan of 180 minus theta ये भी माइनस थीटा होता है। तो इस तरीके से हमें मिलेगा tan of a plus b equal to minus tan c, tan of b plus c equal to minus tan a और tan of c plus a equal to minus tan b। अब आगे दूसरे प्रतिबंध पर देखते हैं। यदि a plus b plus c equal to pi by two हो तो sine pi by two minus theta या फिर साइन 90 माइनस थीटा ये cos theta होता है और cos 90 minus theta sine theta होता है।
Tan 90 minus theta cot theta होता है। तो यदि ये कंसेप्ट हमें पता है तो हम लिख सकते हैं कि a plus b plus c equal to pi by two है और यदि c को हम पक्षांतर कर दें तो हमें मिलेगा a plus b equal to pi by two minus c. यदि a plus b plus c equal to pi by two हो तो हम लिख सकते हैं कि a plus B बराबर pi by two minus c. यदि दोनों पक्षों में हम साइन फ़ंक्शन अप्लाई कर दें तो हमें मिलेगा sine of a plus b equal to sine of pi by two minus c. और चूँकि हम जानते हैं कि साइन 90 माइनस थीटा या फिर पाई माइनस थीटा या pi by two minus theta ये कॉस थीटा होता है, तो इस तरीके से हमें मिलेगा sine of a plus b equal to cos c. यदि दोनों पक्षों में एंगल को हाफ़ कर दिया जाए तो हम लिख सकते हैं sine of a plus b by two equal to cos of c by two. इसी तरीके से हम अन्य सूत्र लिख सकते हैं। Sine of b plus c upon two equal to cos of a by two, sine of c plus a upon two equal to cos of b by two, cos of a plus b upon two equal to sine of c by two, cos of b plus c upon 2 equal to sine of a by 2, cos of c plus a upon 2 equal to sine of b by 2, tan of a plus b by 2 equal to cos of c by 2, tan of b plus c upon 2 equal to cot of a by 2, tan of c plus a by 2 equal to cot of b by 2। तो आगे हम देखेंगे इनसे संबंधित प्रश्न।